दोस्तों एक महला सोवेरे थाने पहुंशती है और दरोगा जी से हाथ जोड़ करके गड़गडाने लगती है और कहती है साब मुझे नयाय चाहिए मेरे साथ जो हुआ है उसका नयाय चाहिए मैं इस जिन्दगी से जुदा हो सकती हूँ मर सकती हूँ मगर नयाय नहीं मिला त देखने के बाद इतनी सुन्दर महला थी कि दरोगा के मुह में पानी आ जाता है और दरोगा कहता है कि आप इतनी घवराओ नहीं मैं हूँ मैं सब की सुनने वाला हूँ आपकी हर बात सुनूँगा बताई आपके साथ क्या हुआ है तो वो कहती है सर मेरी जो बात है आप सुनेंगे तो आपको बताएं मुझे नयाय चाहिए दरोगा कहता है नयाय अवस्य आपको मिलेगा लेकिन मैं जो कहूंगा वो आप मेरे साथ कर सकती है दोस्तो दरोगा ने उस महला के साथ जो किया आप सोच भी ने सकते आखरकार एक पुलिस कर्मी और वो भी दरोगा ह कर उस महला के साथ ऐसा क्या किया जो महला किसी को बताने लायक नहीं रही नमस्कार परणाम में हूँ प्रेम आदब ये सच्ची कहानी लेकर को उपश्तित हुआ हूँ दोस्तो ये यूपी की कहानी है डिस्टिक फ्रोजाबाद की जो महला होती है महला एक दिन सोवेरे पहुं जाती है ठाने जब पहुंचती है पहुंचनी के बाद दरोगा जी से कहती है साथ मेरे साथ जो हुआ है उसका नयाय चाहिए उसके साथ वो हुआ कि कुछ लोगों ने कुछ गुंडों ने उसे घेर करके उसके साथ छेड़ खानी की और उसे बेज़जत किया इसकी गौहर लेकर के ठाने पहुंच जाती है। दरोगा साब जो होते हैं उसे देखते हैं देखने के बाद उसके मुह में पानी भरा आता है और कहते हैं आप घबराओ नहीं। आपको नयाय अवस दिया जाएगा लेकिन एक सर्थ होगी जो हम कहेंगे वो आप कर सकती हो लेकिन महला नहीं समझ पाई कि दरोगा जी क्या कह रहे हैं क्या नहीं कह रहे हैं। दोस्तों चलिए इस कहानी को आगे लेके चलते हैं कि जो महला थी वो तलाक्षदा महला थी, ऐसा हुआ, इसका बेवा हुआ था दो हजार सौदे में, फ्रोजाबाद में ही इसका बेवा हुआ था, इसके पती का नाम था विवेक, लेकिन जो ये महला थी एक प्राइवेट कं अपनी में काम करती थी लेकिन पडल लेखने में पहले से होस्यार थी ये लड़की लेकिन लड़की ने एक सर्त रखी थी अपने पिता से भी कहा कि मैं कहीं भी रहूं चाए सासरे में रहूं चाए मायके में रहूं मैं अपनी जॉब करूँगी अपनी ड्यूटी करूँगी मुझे पचास यह रुपए लगबग मिलते हैं लेकिन मैं किसी के ताने बाने नहीं सुन सकती क्योंकर वो लड़की जो थी खुद ही चंचल थी किसी की बात नहीं मानती थी लेकिन वो चरित्र ही नहीं थी लेकिन उसका सुभाव ही ऐसा था दोस्तो उसका वेभा विवेक के साथ हो जाता है और यह सस्राल आ जाती है सस्राल आती है आने के बाद जो काम बहां करती थी वही कंपनी थी वही ब्रांच थी तो वहां उसे फ्रोजबाद में ही नोकरी मिल जाती है फ्रोजबाद में नोकरी मलने के बाद लेकिन उसे ये नहीं मालम था कि या मैं सस्राल में हूँ या मायके में हूँ वो तो मायके जैसा वरताओ किया करती थी दोस्तो मायके जैसा वरताओ किया करती थी पती नी एक दो बार समझाया कहा कि आप एतनी लेट उठती हो और आकर के आखरकार घर में नौकरानी खाना बन आप उठती हो टिपल लगाती हो शीधी निकल जाती हो ये तुमारा कौन सा हिसाब है। दोस्तो पती ने कई एक बार समझाया कहा आप सस्राल में रहो मेरे भी इज़त है मेरा भी खांदान है लोग आते हैं मुझसे नाना प्रकार की बाते हैं आप ऐसी फैसन में जाती हो जैसे गाउं की लड़कियां घूमती हैं तो वो कहती है कि गवार लोग क्या जानते हैं अर लेकिन उसका पती बार बार समझाता है कहता है कि आप परिशान क्यों करती हैं लड़की का नाम था रानी कहा रानी आप बार बार इतना क्यों बोलती हैं आखर पतनी पतनी ही रहती है पती से बढ़के कभी हो नहीं सकती आप ऐसी बातें क्यों करती हैं आपको क्या हुआ है लेकिन वो किसी बात पर अग्री नहीं होती दोस्तो धीरे धीरे यहोई घर के में बातें चलती रहती हैं लेकिन कभी कभी तो अपनी सास को भी तारना देती थी ससर को भी तारना देती थी लेकिन विवेक से कोई कुछ कहता नहीं था कौं यह मार पीट ना करे लेकिन वो अप्धूद ऐसी थी उसे ग्यान नहीं था कि मैं एक किसी की औरत हूँ पैसी अवस्य पैदा करती हूँ लेकिन घर में जब एक बार लेट लोट करके आती है पती उसका कहता है कि तुम एतनी लेट जागती हो थोड़ा नाद हो करके पूजा पाट कर लिया करो भगवान का व बज्या नहीं करती दोस्तो इसी चलते चलते बहुत बड़ा बिवाद जैसा फैल जाता है और बिवाद जब हो जाता है तो वो अपने पिता को फोन करती है और कहती है कि पिता जी मुझे इस घर में नहीं रहना है इस बिवेक से मुझे डिवोस चाहिए तलाक चाहिए उसक श्यान रुप कमाती हूँ और ये कुछ नहीं करता इसके साथ कैसे मुझे आज ही अभी अभी तलाक चाहिए। अपने पिता को बुलाती है और बो भी फ़ोन करता है अपने ससर को बुलाता है और समझाने की कोशिस करवाता है लेकिन बो मानने को त्यार नहीं होते पेता कहता है बेटी आखर ससुराल है ससुराल में कैसे रहा जाता है ससुराल एक मायका नहीं है आप पैसा पैदा करती हो को कोई बात नहीं है पैसा सब कोई पैदा करता है दोस्तो माने भी समझाया बेटी आखरकार एक बार साधी हो जाए आखर दोबारा क क्या नहीं करोगी लेकिन वो किसी की बात नहीं बांते लेकिन एक बात का क्या रखना दोस्तो अगर पती पैसा कितना भी कमाए कभी ये नहीं कहता कि हमें किसी की आवस सकता नहीं है पुरुस पैसा पैसा करे तो कभी ये नहीं कहता कि मुझे किसी की आवस सकता नहीं है अगर अगर औरत पैसा पैदा करना शुरू हो जाए तो वो ये कहती है कि हमें किसी की जरूरत नहीं है दोस्तो यही तो एक पागलपन होता है पती कभी नहीं कह सकता पुरुष कभी नहीं कह सकता कि हमें किसी की आवस्ता नहीं है अगर औरत कमाना शुरू हो जाए तो उसका सब्द यही होता है कि मुझे किसी की आवस्चता नहीं है दोस्तो यह बहुत बड़ी कमी होती है यह गरूर होता है गमंड होता है दोस्तो वो लड़की किसी की बात नहीं मानती और अपने पेता के साथ चली जाती है, जाने के बाद कोट के द्वारा डिवोस ले लेती है अपने पती से अलग हो जाती है और पचास जार रुपई के घमन नवे वो नोकरी करती रहती है लेकिन जी चाहे जहां जाती है, जी चाहे बहां आती है लेकिन उसका जो पती होता है वो सोचता है कि जिन्दगी में है कि अगर इसने साथ छोड़ दिया तो अब बिवा नहीं करेंगे क्यांको उसकी साधियां भी आना शुरू हो जाती है उसकी साधिय आती है लेकिन वो तोड़ देता है रिस्ता कोई नहीं करता दोस्तो एक दिन होता ऐसा है कि वो नोकरी पर जाती थी डूटी पर जाती थी जिन स्पेंट पहनती थी यह लगबग 24-25 बरस थी लेकिन जबान थी सुन्दर थी लेकिन उस पर गुंडे नजर रखने लगे थे नजर रखते थे एक दिन जब साम को आ रही थी तो गुंडों ने उसे छेड़ दिया उसे गहरा उसके साथ बदसलूकी की कपड़े भी फट गए उसे बेज़जत किया जब बेज़जत किया वो गुंडे कहते थे कि तु अपने पती को छोड़ करके आई है तु एक बैस्या ह है बैस्या का काम क्या होता है तो ये पैसे से मतलब है तेरा पती कितना सरीब था तु पती की नहीं हुई तो हम लोगों की तो होके रहे तो ये पैसे की भूंक है तो पैसा से मजा ले दोस्तों उसके साथ जो किया जो कुछ भी किया लेकिन करने के बाद वो एक असहाय और तूट जाती है तूटने के बाद सुवेरे सीधे ठाने पहुंचती है ठाने जैसे ही पहुंचती है दरोगा साव से मिलती है और कहती है साव मेरे साथ जो हुआ है वो किसी के साथ ना हो मेरे साथ जो हुआ है जो गुंडों ने किया है मुझे उनसे नहाय चाहिए दरोगा को देखते हैं तो उसके मुह में लारा आ जाती है पानी भरा आता है दरोगा जी कहते हैं ठहर ये ठहर ये आपकी हर विवस्ता होगी आप क्यों परिशान हो दोस्तो पुलिस कर्मी जो होते हैं वो भी एक जैसे नहीं होते दरोगा जी की मुह में पानी आ गया और कहने लगे क आपकी हर बात हम सुनेंगे आप कहोंगी गुन्डों को कड़ी से कड़ी सजा देंगे, तुमारे पास जहांकी भी नहीं सकते, लेकिन हमारी सरत आप पूरी कर सकती हो, तो वो नहीं समझ पाई और कहा ठीक है, आप कहेंगे वो हम करने को त्यार है, दरोगा जी कहते हैं आज हम मीटिंग में जा रहे हैं कल कड़ा एक्षन लिया जाएगा कल साम को हमारे हां आप आ जाना दोस्तों वो नहीं समझी साम को जब 7-8 बज़े दरोगा जी के पास उनके रूम पर जहां आपस में बैठते थे बहां पहुंचती है पहुंचने के बाद दरोगा जी कुर्शी ड कुर्णों से हमें बिल्कुल छुटकारा चाहिए क्या हूं कि हम रोजाना डूटी आते जाते हैं तो दरोगा जी कहते हैं कि आज की रात मेरे साथ आपको रुकना होगा रुकने के बाद और आज हमारी आप सेवा करेंगी आप मेरे साथ मेरी सारी दे की इच्छा पूरी कर दूगा दरोगा जी जैसे ही उसके पास करीब बढ़ते हैं और उसे पकड़ने को लेकिन वो समझ नहीं सकी जैसे दरोगा जी ने उसे पकड़ा पकड़ने के बाद और उसके पास हाता पाई की और वो किसी प्रकार से वहां से छूट जाती है छूटने के बाद और वो प्लिस वाले खड़े हैं वो जानतों लेते हैं कि इसके साथ कुछ हुआ है दोस्तों वो अपने घर पे आ जाती है घर पे आने के बाद ये बाकिया किसी को नहीं बताती कि दरुगा जी ने मेरे साथ क्या किया है क्या नहीं किया मुझसे क्या कहा सुवेरे वो दूसरी जगे जा रही थी कप्तान से मिलने के लिए बस पकड़ती है बस पकड़ने के बाद जब जा रही थी उधर उसका पती विवेक भी किसी काम से वहां जा रहा था बस से पकड़ करके आगरा के लिए दोस्तों लेकिन सीट पे पहले विवेक बैठा हुआ था और जैसी फ्रोजावाद से वो बस में चड़ती है तो सारी सीटे किलोज थी केवल वही सीट खाली थी लेकिन विवेक जो था अपने गमचे से चेहरा को ढखे हुए था चस्मा लगाए था लेकिन वो खाली थी आकर वही बैठती है जैसे ही विवेक ने उसे देखा तो पहसान लिया कि ये तो रानी है अपना चस्मा अलग करता है और गमचा हटाता है क्योंको जादा लू चल रही थी और जैसे ही रानी देखती है तो उसकी आँखों से आँसु निकल आते हैं आँसु निकल आते हैं विवेक को देख करके विवेक कहता है कि रानी क्या बात है आप तो बहुत खोस हो क्या बा और ये क्या है मांग में सिंदूर है क्या कोई साधी कर ली है क्या पती आपको छोड़के चला गया है तो नामे सर हिलाती है बोले नहीं साधी नहीं हुई है तो आप कहां जा रही हो तो रोते रोते कहने लगती है मेरे साथ जो हुआ है विवेक साथ किसी के साथ नहो मैंने त में त्यागा था उसका परडाम मुझे मिला है बिवेक पूछता है आखर हुआ क्या साधी नहीं की बोले नहीं सिंदूर किसका लगा है बोले वो आपकी नाम का लगा है हमसे बहुत बड़ी भूल हुई थी बिवेक की एक्षन में आ जाता है पूछता है आखरकार तुम्हारे साथ क्या हुगा बताने में क्या संकोच है लाज क्या है मुझे बताईए तो वो एक एक बात बताना सुरू करती है मुझे पहले गुन्डों ने छेड़ा था गुन्डों के पास मैं पुलिस कर्मी थाने में दरुगा के पास गई तो दरुगा ने मुझे रात को आट वजे बुलाया बुलाने के बाद कहा अन गुंडों को कड़ी से कड़ी सजा दिलवाएंगे लेकिन मैं नहीं समझी थी कि दरुगा जी मेरे साथ क्या करने वाले हैं दरोगा जी ने आ करके मैं कुर्सी बे बैठी जी पीचे से दगोच लिया मेरे साथ हाता पाई की बद सलूकी की और मैं जैसे तैसे छूट करके बहां से भागा आई अब मैं कप्तान साब के पास गौहर लगाने के लिए जा रही हूँ दोस्तो बेवेक कहता है कि मैंने पहले मना किया जो इस तरी पती को धोका देती है ना पती की बात नहीं मानती है उसका चरत्र भी जाता है उसका चित्र भी जाता है क्योंकि लोग नजाने क्या क्या बातने करते हैं ये बहुत तुम्हें समजाया था, तुम्हें एक बात नहीं मानी थी, मैंने क ди भगवान का बजन करो, लेकिन आपने कोई बात नहीं मानी, लेकिन वो उसके जवान पर कोई सब्द नहीं होता है, रानी रोने लगती है, और कहती है बिवेक अब मेरा दुनिया में कोई नहीं है अब तुमारी मुझे वो याद आती है जो आप मुझे समझाया करते थे कि बेगर पती के पतनी अद जले मुरदा की तरह होती है अब मैं इधर की हूँ न उधर की हूँ मैंने कई एक लड़के देखे लेकर तुमारे जैसा लड़का मेरे समझ में नहीं आया मैं अब कही की नहीं रही प्लीज मुझे माफ करना जो भी गलती हुई है आज से गलती नहीं होगी ऐसा कभी हो नहीं सकता प्लीज मुझे माफ कर दीजिए तो बेवेक कहता है ठीक है पहले आप कहां जा रही है चलो आपका साथ हम देते हैं बहां तक जाते हैं दोस्तों कप्तान के पास अपने पती को लेकर पहुंचती है जो तलाक सुदापती था पूरी मदद करता है और कप्तान से जाकर कि दरोगा जी के बारे में सारी कुछ बताया जाता है लेकिन कप्तान साब बहुत नेक थे उसकी हर बात को समझने की बाद तुरंत ही थाने फौन किया जाता है उस दरोगा को सस्मेंट कर दिया जाता है दोस्तों अधर बिवेक जब चलने को तयार होता है तो रानी कहती है कि अब मैं दूसरी जगह नहीं जा सकती मैं तुमारे साथ आप जहां जाएंगे बहां जाने को तयार हूँ बिवेक जो था अपना कोई काम के लिए आगरा गया हुआ था वो काम नफटाता है घर को आता है तो रानी भी साथ होती है और पैर पकड़ लेती है बिवेक आज के अलावा ऐसा हो नहीं सकता मुझे अपना लेजिए मैंने दरबदर ठोकरे खाई है कोई किसी का नहीं है तो उसे रहम आता है घर फौन करता है और कहता है करानी पीछे पड़ी है आने के लिए अपने माँ पिता से तो बड़े खुस होते हैं बेटा बहु अगर आ रही है तो जतनी जल्दी हो जाए उतनी जल्दी बहु को लेके आज़ो तो अपने घर लेकर के आता है और वो सारी बात भूल जाती है जानी जैसे पत्नी का फर्ज होता है बैसा इसारा अदा करती है साससर की सेवा करती है पती की सेवा करती है और वो भटकने के बाद वो सुरच्छित हो जाती है कहते हैं कि ठोकर खाने के बाद लोग सभल जाते हैं सभलना चाहिए भी दोस्तो कहानी हमारी कैसी लगी कमेंट करके अवस बताई अगर हमारी कहानी अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट सेर करना ना भूले इस कहानी को सुना कर किसी को परिशान करना नहीं, किसी का दिल दुखाना नहीं, केवल आप लोगों को जाग गुरू को शचित करने का मेरा उद्देश है, आज के लिए विश्तना ही, नमस्कार जेहिंद, जे भारत मिलते हैं, नेश्ट वीडियो में, तब तक के लिए राध आधे, आधे.